एवरीवन, लास्ट के लेक्चर में हमने UPSC CAPF 2022 में जितने भी क्वेश्चंस हिस्ट्री, पॉलिटी और Geography के आए हैं वो सारे मैंने कवर कर लिए हैं। अब हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट के ऊपर बात करेंगे जो कि साइंस की टॉपिक है। आपको पता होगा साइंस से C D S, N D A इन एग्जाम्स में सबसे ज़्यादा सवाल आते हैं। तो उन सवालों को देखते हैं क्या रहा डिफिकल्टी लेवल, कितने सवाल आसानी से डुएबल थे और कितने क्वेश्चन एन सी ई आर टी से थे। तो देखिए साइंस में मेनली लगभग सारे ही सवाल एन सी ई आर टी से ही आते हैं, बट कुछ क्वेश्चन एक दो को छोड़ करके जो कि एन सी ई आर टी में डायरेक्टली मेंशन नहीं होते हैं, कभी-कभी बाहर से भी आ जाते हैं। सो स्टार्ट करते हैं हम लोग फिजिक्स के सेक्शन से और बारी-बारी से अदर सेक्शन केमिस्ट्री और बायोलॉजी भी देखेंगे। ये देखिए सेट डी का, अ, क्वेश्चन नंबर 101 है। बोला जा रहा है शॉर्ट सर्किट के टाइम पे इलेक्ट्रिक सर्किट में करंट क्या होगा, जीरो हो जाएगा, सेम रहेगा, तेजी के साथ बढ़ जाएगा या तेजी के साथ घट जाएगा। अगर मैं बात करूं इस क्वेश्चन की तो ये हूबहू एग्जैक्टली सेम सवाल CAPF 2011 में पूछा गया और सेम सवाल इसी बार के CDS 2022 वाले एग्जाम जो कि अभी रिसेंटली हुआ दो तीन महीने पहले, उसमें भी ये सवाल पूछा गया। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि Previous Year Question आपको करके जाना है, हमेशा ही आपको, अ, 5 से 10 सवालों की एज मिलती ही है। सो इसका करेक्ट आंसर फिर क्या है, इंक्रीजेज शार्पली। क्या ये एनसीईआरटी के अंदर है? ऑफ कोर्स है। अगर आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो मैं पिछले 5 सालों के जिस भी सब्जेक्ट के आप चाहेंगे उसके एनालिसिस करवा दूंगा सारे के सारे एग्जाम्स की, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन खास करके साइंस के अंदर रिपीट करते हैं। हालांकि हिस्ट्री और Geography से भी अदर सब्जेक्ट से भी क्वेश्चन रिपीट करते हैं, लेकिन साइंस के क्वेश्चन ज़्यादा रिपीट करते हैं। ये देखिए टेंथ क्लास की एनसीईआरटी के अंदर काफ़ी डिटेल से फ्यूज़ के बारे में कवर किया गया था और वहाँ पे बताया गया था in such a situation the current in the circuit abruptly increases, यानी बहुत ही तेज़ी के साथ इस तरह के सिचुएशन में करंट, अ, जो है वो बढ़ जाती है, जिससे ही शॉर्ट सर्किट कहते हैं। इस तरह के कंडीशन में जो फ्यूज़ होती है वो इलेक्ट्रिक करंट को प्रिवेंट करती है, जिससे जो अप्लायंस है, जो यंत्र है, वो डैमेज ना हो। इस इमेज से समझिए, काफ़ी अच्छे से समझ में आएगा। ये देखिए लाइव वायर है, यहाँ पे स्पार्क हुआ और शॉर्ट सर्किट हुआ। ये न्यूट्रल वायर है और ये अर्थिंग, अर्थिंग से न्यूट्रल वायर कनेक्टेड है। सो ये तो इजी क्वेश्चन है क्योंकि, अ, एनसीईआरटी में भी कवर्ड है और Previous Year Question में भी 2-3 बार रिपीट हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if the linear momentum of a moving object changes by 2 times then its kinetic energy will change by a factor of, यानी अगर किसी मूविंग ऑब्जेक्ट का लीनियर मोमेंटम चेंज होता है 2 गुना तो काइनेटिक एनर्जी कितने फैक्टर्स यानी कितनी टाइम्स जो है वो बढ़ जाएगी। सो, अगर हम बात करें मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी की तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, यानी कि अगर 2 टाइम्स है तो ये 4 टाइम्स बढ़ेगी। हालांकि मैं इसे मैथमेटिकली भी सॉल्व करके दिखा देता हूँ ताकि अगर, अ, 2 टाइम्स की जगह 3 टाइम्स दे दिया जाए तो फिर हम उसे सॉल्व कर लें। नाउ इसे करने के बहुत सारे तरीके हैं, बट देखते हैं हम काइनेटिक एनर्जी से डायरेक्टली कैसे निकाल सकते हैं। सो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला आपको पता होता, पता होगा, हाफ एम बी स्क्वायर होता है। अगर हाफ एम बी स्क्वायर हम देखें यहाँ पे तो हम इसे पी के टर्म्स में लिख लेते हैं, जैसे P equal to M B होता है, राइट। और अगर मैं यहाँ पे इसे हाफ एम बी स्क्वायर में कन्वर्ट करूँ और इसे फर्दर हम लोग चेंज करेंगे यहाँ पे, तो हाफ इंटू एम को वही रहने दीजिए और वी को चेंज कर लेते हैं। तो अगर हम यहाँ से वी की वैल्यू निकालें तो क्या आएगा, पी बाई एम। हम इसे यहाँ पे पुट कर देते हैं पी बाई एम का होल स्क्वायर, राइट। तो अगर हम इसे सॉल्व करेंगे फर्दर तो हाफ इंटू M into P square by M square, और इसे हम अगर सॉल्व करें तो फिर P square by two M देखने को मिलेगा। ये आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, आपने किया, किया भी होगा। सो ना हमें पता चल गया कि काइनेटिक एनर्जी का एक और फॉर्मूला हम लोग डिराइव कर सकते हैं जो कि होगा P square by two M. हालांकि इस क्वेश्चन को करने के और भी तरीके हैं, एक दो आसान तरीके भी हैं, बट मेरे माइंड में अभी फिलहाल यही आ रहा है। काइनेटिक एनर्जी टू की बात करें तो कितना होगा, इसे हम लोग इन दोनों का रेशियो चाहिए, तो अगेन ये भी वही होगा same P square by two M, लेकिन चूंकि हमें मोमेंटम डबल करना है तो पी की जगह पर हम क्या करेंगे, टू पी लिखेंगे, तो टू पी का square by two M, right. अब अगर हम इसे कट करें तो टू एम से टू एम कैंसिल हो जाएगा, P square by four P square, P square P square gets cancel, one by four, यानी फोर टाइम्स का बेसिकली इंक्रीज हमें देखने को मिलेगा। सो, इसका करेक्ट आंसर क्या है फिर, ऑप्शन बी फोर। ना आपको ये सब करने की जरूरत नहीं, एग्जाम के टाइम में हमें, हमारे पास उतना टाइम नहीं होता एग्जाम में, तो आप डायरेक्टली ये देखिए अगर टू टाइम्स रहेगा तो फोर टाइम्स इंक्रीज देखने को मिलेगा काइनेटिक एनर्जी में, अगर थ्री टाइम्स रहेगा तो नाइन टाइम्स देखने को मिलेगा, क्योंकि हर बार सेम ही फॉर्मूला अप्लाई होगा। बस मैंने ये करके दिखा दिया, हालांकि और भी तरीके हैं इसे मैथमेटिकली सॉल्व करने के, कुछ आसान तरीके भी हैं। ना नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए, बोला जा रहा है कौन सा ऑक्साइड जो है वो एसिड और बेस दोनों के जैसा एक्ट कर सकता है। हमारे पास ऑप्शन है aluminium oxide, calcium oxide, sodium oxide और पोटेशियम ऑक्साइड। ना देखिए वैसे ऑक्साइड जो एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्ट कर सकते हैं उस तरह के ऑक्साइड को हम एम्फोटेरिक ऑक्साइड कहते हैं। और मेनली हमारे दो एम्फोटेरिक ऑक्साइड होते हैं, पहला एल्यूमिनियम ऑक्साइड और दूसरा जिंक ऑक्साइड। चूंकि हमें यहाँ पे ऑप्शन में जिंक ऑक्साइड नहीं दिया गया था, हम यहाँ पे ऑप्शन ए एल्यूमिनियम ऑक्साइड को सेलेक्ट करेंगे। क्या ये सवाल एनसीईआरटी के अंदर था? हाँ, ये एनसीईआरटी के अंदर आपको मिल जाएगा, एम्फोटेरिक के बारे में, एम्फोटेरिक ऑक्साइड के बारे में डिटेल में दिया हुआ होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, थर्टी थ्री नंबर ये सेट डी के अकॉर्डिंग है। बोला जा रहा है the organism that prefer high salt concentration habitat refers to as, यानी वैसे ऑर्गेनिज्म जो कि हाई साल्ट कंसंट्रेशन के आवास को प्रेफर करते हैं, उन जगहों को प्रेफर करते हैं जहां पे साल्ट कंसंट्रेशन की मात्रा ज़्यादा हो, तो वैसे ऑर्गेनिज्म क्या कहलाते हैं? एल्कलीफाइल्स, कैल्सीफ्यूज या हेलोफाइल्स या नाइट्रोफाइल्स। तो देखिए हेलो एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब साल्ट होता है, और फाइल का मतलब आपको पता ही होगा, फाइल का मतलब लविंग होता है, तो साल्ट लविंग ऑर्गेनिज्म हेलोफाइल्स के अंदर रहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए कंप्यूटर से दो ही सवाल आए थे तो मैंने यहीं पे कंबाइन कर लिया। बोला जा रहा है कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, एम एस वर्ड, लिनक्स, उबुंटू, ये तीनों तो काफ़ी फेमस ऑपरेटिंग सिस्टम है, इवन उबंटू सबसे सिक्योर ऑपरेटिंग सिस्टम माना जाता है, लेकिन एम एस एक्सेल तो एक एप्लीकेशन है, इसलिए वो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। इसका करेक्ट आंसर क्या है? Option D, M S Excel. अगला सवाल देखिए, which one of the following is a semiconductor device that is used to increase the power of the incoming signals by preserving the shape of the original signal. यानी ओरिजिनल सिग्नल को प्रिजर्व करते हुए आ, किसका काम, किस सेमीकंडक्टर डिवाइस का काम होता है पावर को बढ़ाने का। तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी, ट्रांजिस्टर। ट्रांजिस्टर एक सेमीकंडक्टर डिवाइस होती है जिसका काम होता है आने वाले सिग्नल्स के पावर को इंक्रीज करना, लेकिन ओरिजिनल सिग्नल के शेप को प्रिजर्व करते हुए। तो ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है।
अगला क्वेश्चन देखिए, बोला जा रहा है बोरेक्स किससे तैयार किया जाता है। तो ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, डायरेक्ट इसका अगर हम करेक्ट आंसर देखें यहाँ पे तो ऑप्शन डी सोडियम कार्बोनेट बिल्कुल करेक्ट होगा। देखिए बोरेक्स कैसे तैयार किया जाता है, कोलेमेनाइट को आ, सोडियम कार्बोनेट के साथ ट्रीट किया जाता है तो बोरेक्स बनता है। बोरेक्स के फॉर्मूला की बात करें तो N A two B four और ओ फोर, यानी यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ N A two B four. हालांकि ये फॉर्मूला आपसे नहीं पूछा जाएगा और ये एन सी आर टीज़ के अंदर भी कवर है कि किस तरह से बोरेक्स को तैयार किया जाता है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी सोडियम कार्बोनेट। अगला क्वेश्चन देखिए, सिनेबार किसका अयस्क है, ये हमसे पूछा जा रहा है। ये तो one of the easiest question कहा जाएगा, ऑप्शन ए मरकरी, क्योंकि ये हर बहुत बार PYQs में पूछा गया, बहुत ही ज़्यादा बार, और ये काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है, बेसिक एन सी आर टीज़ में कवर्ड है। अगला क्वेश्चन देखिए, व्हाइट गोल्ड जो है वो किसका एलोय है। देखिए ये क्वेश्चन ना ही एन सी आर टीज़ के अंदर कवर्ड है, ना ही इसकी कोई मुझे सोर्स सही पता चली। आ, इसके करेक्ट आंसर को समझने से पहले गोल्ड के डिफरेंट कलर्स की बात करते हैं। सो, यहाँ पे देखिए कलर ऑफ गोल्ड के बेसिस पे एलोय कंपोजिशन एलोय कंपोजिशन देखते हैं। अगर येलो गोल्ड की बात करें तो गोल्ड, सिल्वर, कॉपर और जिंक होता है। रेड गोल्ड में सिर्फ गोल्ड और कॉपर होता है। इसी तरह से अगर हम देखें यहाँ पे वाइट गोल्ड के अंदर तो वाइट गोल्ड में गोल्ड दिखेगा और प्लेटिनम या फिर पैलेडियम। लेकिन ये तो वाइट गोल्ड के एक कैटेगरी की बात हो गई, और एक कैटेगरी होती है वाइट गोल्ड के अंदर जो गोल्ड, पैलेडियम, निकल और जिंक, इन चार चीज़ों से मिलकर बनी होती है। इसके परसेंटेज कॉम्पोजिशन भी आप देख सकते हैं, पचहत्तर परसेंट गोल्ड होगी, टेन परसेंट पैलेडियम और ten percent nickel. So basically fine metals होते हैं ये पैलेडियम और निकल्स। सो इसके बेसिस पे एक ही करेक्ट आंसर बनता है यहाँ पे, गोल्ड, निकल और पैलेडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोला जा रहा है एल्कीन्स का हाइड्रोजिनेशन कैरी किया जाता है किनके प्रेजेंस में, कॉपर, जिंक, एल्यूमिनियम या निकेल। सो ये ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी है, आ, ये टेंथ क्लास के अंदर भी है, बट डायरेक्टली इस तरह का एलिमेंट का नाम नहीं दिया गया है। अगर हम बात करें एल्कीन को एल्केन से कन्वर्ट करने की, तो यहाँ पे हम हमेशा फाइन मेटल का यूज़ करते हैं, जैसे प्लेटिनम हो गया, पैलेडियम हो गया या निकल हो गया, और यही प्रोसेस हाइड्रोजिनेशन कहलाती है। हमेशा ही फाइन मेटल का यूज़ होगा, आ, जैसे यहाँ पे कैटालिस्ट के रूप में हम प्रयोग कर सकते हैं प्लेटिनम का, पैलेडियम का या फिर निकल का। So as per the options, अगर हम ऑप्शन के बेसिस पे देखें तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी निकेल, क्योंकि हाइड्रोजिनेशन जो है वो निकेल के बेसिस पे देखा जाएगा। हालांकि अगर ऑप्शन में पैलेडियम होता तो वो भी करेक्ट होता, हालांकि ऐसा क्वेश्चन ऑफकोर्स नहीं होगा, क्योंकि अगर पैलेडियम होगा तो निकल नहीं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Calcium oxide react with water to produce slaked lime, यानी कैल्शियम ऑक्साइड वाटर के साथ रिएक्ट करके स्लेकेड लाइम बनाती है। यह किस तरह के रिएक्शन का उदाहरण है। नाउ अगर हम इसे देखें, इसके रिएक्शन की बात करें तो कैल्शियम ऑक्साइड को वाटर के साथ जब रिएक्ट किया जाएगा तो स्लेकेड लाइम बनेगा, जिसका फॉर्मूला क्या होगा, C A O S two. So यहाँ यहाँ पे हम क्लियरली देख सकते हैं कि ये एक संयोजन अभिक्रिया है, यानी कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या होती है, तो जब जुड़ के प्रोडक्ट्स बनते हैं वो कॉम्बिनेशन रिएक्शंस कहलाती है। सो, इसका करेक्ट आंसर क्या है फिर, option A combination reaction.
ना अगला क्वेश्चन देखिए, हाइड्रोजन एटम के एटॉमिक रेडियस की बात पूछी जा रही है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा 53 पिकोमीटर। 53 पिकोमीटर होता है हाइड्रोजन एटम के एटॉमिक रेडियस, बट यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है, तो सबसे क्लोज अगर, सबसे क्लोज अगर हम देखें तो ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट होना चाहिए, 57 पिकोमीटर। हालांकि ये क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, बट एसएससी और एनडीए में मुझे ध्यान नहीं आ रहा, बट अदर एग्जाम्स में ये पूछा गया सवाल है और ये एनसीईआरटी हायर क्लास के इलेवंथ या ट्वेल्थ के एनसीईआरटी में कवर्ड है। नाउ एक और फिजिक्स का सवाल देखते हैं, फोर्टी फिफ्थ नंबर में ये है। दो ऑब्जेक्ट एक्स और वाई दिए गए हैं जिसके मासेज इक्वल हैं और ये सेम स्पीड से मूव कर रहे हैं यू और थ्री you के स्पीड में। बोला जा रहा है काइनेटिक एनर्जी के बीच में क्या रिलेशन होगा। सो अगर हम यहाँ पे देखें के एक्स और के वाई दिया गया था हमें, के एक्स और के वाई को अगर हम कैलकुलेट ना देखिए मैंने इनका रेशियो लिख दिया है, काइनेटिक एनर्जी ऑफ एक्स और काइनेटिक एनर्जी ऑफ वाई, इन दोनों का रेशियो। तो हाफ एम बी स्क्वायर होता है फॉर्मूला, दोनों के मास सेम है तो दोनों को मैंने एम मान लिया और हमें वेलोसिटी क्या दी गई है, half into M into V square, ये फॉर्मूला होता है। लेकिन एक्स की वेलोसिटी you दी गई है और वाई की वेलोसिटी थ्री you दी गई है, राइट। तो हाफ एम बी स्क्वायर यहाँ पे हम स्क्वायर कर लेते हैं, half M half M cancel हो गया, हमें हमारे पास क्या बचा, यू का स्क्वायर और बाई में थ्री you का होल स्क्वायर। अगर हम इसे सॉल्व करें, यू का स्क्वायर कितना बनेगा, यू का स्क्वायर ही रहेगा और थ्री you के होल स्क्वायर की बात करें तो ये नाइन स्क्वायर बनेगा, ये के एक्स बाई के वाई है। अब हम इसे फर्दर सॉल्व करते हैं, U square U square cancel हो गए। अब इसे हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं तो nine K X equal to K Y, right. हम ऑप्शन में देखते हैं nine K X equal to K Y कहाँ पे है। ऑप्शन सी में हमें दिया गया है nine K X equal to K Y, जो कि बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट है। तो सिंपल फॉर्मूला आप लगाएंगे तो ये आसानी से निकल करके आ जाएगा, बहुत ही बेसिक मैथ्स यूज हो रही है। अगला क्वेश्चन देखिए, बोला जा रहा है प्रेशर का यूनिट कौन सा नहीं है। सबसे पहले ये बात करते हैं कि प्रेशर क्या होती है। As per physical formula, physics के फॉर्मूला के अकॉर्डिंग प्रेशर होती है फोर्स अपॉन एरिया। फोर्स क्या होता है, फोर्स की एसआई यूनिट की बात करें अगर हम तो न्यूटन होती है, और एरिया की बात करें तो मीटर स्क्वायर। यानी यहाँ से एक प्रेशर की यूनिट निकल करके आई न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। लेकिन प्रेशर की डिस्कवरी से एसोसिएटेड जिस पर्सन है उसके रेफरेंस में हमने प्रेशर के एसआई यूनिट को पास्कल माना है, तो पास्कल पहला हो गया, दूसरा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर हो गया, ये पहला हो गया, ये दूसरा। और अगर हम सीजीएस यूनिट में बात करें, सीजीएस आपको पता होगा centimetre gram second, CGS unit में पास्कल को बार से मापा जाता है। आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि one bar equal to how much pascal, यानी कितना पास्कल होगा बेसिकली, उससे आप यूनिट में कन्वर्ट करके लिखिए। अब हम इसे ऑप्शन से अगर देखें, पास्कल है, हाँ बिल्कुल है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर हाँ है, हमने देखा, बार भी होता है, एक टोर भी होता है, हालांकि वो ऑप्शन में नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर फिर क्या होगा, option C joule per metre square, क्योंकि हमें नहीं वाला पूछा गया था, बाकी तीनों तो यूनिट्स हैं। और मैंने बता भी दिया ऐसा यूनिट कौन है पास्कल, और सीजीएस यूनिट कौन है बार। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि बार को पास्कल में कन्वर्ट करना है।
ना अगला सवाल देखिए, बोला जा रहा है कि कौ, कौन से मटेरियल का इस्तेमाल करके कॉन्वेक्स लेंस नहीं बनाया जा सकता। अगेन देखिए ये सवाल बहुत ज़्यादा कॉमन है कि लेंस बनाने के इस्तेमाल में किनका यूज़ होता है। जनरली ऑप्शंस में हमें क्ले दिया जाता था, बट यहाँ पे क्ले नहीं दिया गया है। आ, फिर भी हम लॉजिकली सोचते हैं, ग्लास का यूज़ ऑफकोर्स हो सकता है कॉन्वेक्स लेंस बनाने में। और सेफायर की बात करें तो ये तो one of the best material होगा लेंस वगैरह क्रिएट करने के लिए। वाटर भी शामिल है, तो इसका फिर अगर हम एलिमिनेशन से जाएँ तो ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट बनता है। एल्यूमिनियम का इस्तेमाल हम नहीं कर सकते कॉन्वेक्स लेंस को बनाने में। ये क्वेश्चन क्या डिफिकल्ट है? डिफिकल्ट नहीं है क्योंकि टेंथ क्लास के एनसीईआरटी के अंदर बाकी के तीनों मटेरियल कवर्ड हैं कि हम लेंस बनाने के लिए इन तीनों का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसलिए हम एलिमिनेशन से अगर जाते तो फिर ये सरल था, अदरवाइज डिफिकल्ट। अगला क्वेश्चन देखिए, बोला जा रहा है स्काई के ब्लू कलर के पीछे कौन सा ऑप्टिकल फेनोमिना एसोसिएटेड है। आपको याद होगा मैंने साइंस की वीडियोस बनाई थी, वहाँ पे सारे के सारे एनडीए सीडीएस के PYQs कवर किए थे। ये डायरेक्ट पीवाईक्यू है, बहुत बार एग्जाम्स के अंदर रिपीट हुआ है। उसे मैंने हालांकि बहुत डिटेल में बताया था कि कौन सा फेनोमिना किससे एसोसिएटेड है। अगर आपने वो नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, उसे आप जरूर देखिए क्योंकि इससे एसोसिएटेड अक्सर ही क्वेश्चन आते हैं, कभी स्कैटरिंग के ऊपर, कभी रिफ्रैक्शन के ऊपर, कभी लेंसेज के ऊपर। लेंस को भी मैंने बहुत डिटेल में कवर किया, लेंस के पावर से रिलेटेड सारे सवाल करवाए हैं, तो वो थ्री या फोर वीडियो की सीरीज होगी, उसे आप देख लीजिए। इस तरह के सवाल हर एग्जाम के अंदर आएंगे और वो आपके हमेशा ही करेक्ट होंगे अगर आप उस वीडियो को अच्छे से समझ लेते हैं तो। सो, इसका करेक्ट आंसर क्या है? Option D, scattering of light जो है वो रिस्पॉन्सिबल है ब्लू कलर ऑफ स्काई की। देखिए पूरे कॉन्सेप्ट को मैंने समझाया है एनसीईआरटी के माध्यम से, उस वीडियो को आप देख सकते हैं इसे डिटेल में समझने के लिए। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The electrical device used for converting mechanical energy into electrical energy, यानी मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है? वोल्ट मीटर, ए मीटर, मोटर या जनरेटर। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी जनरेटर। जनरेटर या फिर डायनेमो, जो भी आंसर में होगा वही यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ना आपको कमेंट बॉक्स में यह बताना है कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए किस इलेक्ट्रिकल डिवाइस का यूज़ किया जाता है। मैंने उल्टा कर दिया यहाँ पे क्वेश्चन में, हमें मैकेनिकल एनर्जी टू इलेक्ट्रिकल पूछा गया था, तो इसका आंसर जनरेटर करेक्ट है, लेकिन अगर हम मैं इसे इलेक्ट्रिकल टू मैकेनिकल कर दूं तो आप उसका आंसर बताइए। अगला क्वेश्चन देखिए, फोकल एक कॉन्वेक्स लेंस के फोकल लेंथ की लंबाई हमें दी गई है टू मीटर, पूछा गया पावर बताइए। सबसे पहले मैं ये देखूंगा कि कॉन्वेक्स लेंस है तो नेगेटिव में हमारा पावर निकल करके आएगा, तो नेगेटिव पॉजिटिव वाले ऑप्शन हटा देता हूँ। अब उसके बाद आगे देखें तो टू मीटर है, राइट। और फॉर्मूला मैंने आपको क्या बताया था एक वीडियो के अंदर, उस वीडियो के अंदर कि जो पावर होता है वो वन बाय फोकल लेंथ होता है, यानी वन बाई टू, और वन बाई टू कितना होता है जीरो पॉइंट फाइव, यानी हमारा करेक्ट आंसर क्या है ऑप्शन बी, क्योंकि इसी में आपको जीरो पॉइंट फाइव देखने को मिलेगा। क्या ये सवाल मुश्किल है? तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि बहुत बार ये PYQs के अंदर आया है। अगर आपने अच्छे से एनालाइज किया है प्रीवियस ईयर को तो इस तरह के सवाल आपने ज़रूर किए होंगे। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो फिजिक्स और केमिस्ट्री से इतने ही सवाल थे। नाउ बायो देखते हैं। Which of the following combination correctly represent the genetic material in prokaryotes and eukaryotes respectively, यानी प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स के जेनेटिक मटेरियल के बारे में आपको बताना है कि कौन सा करेक्ट कॉम्बिनेशन है।
देखिए, एक प्रोकैरियोट सेल के अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट होता है और उसके जगह पे न्यूक्लियोटाइड होता है। और अगर हम बात करें यूकैरियोट की, तो यूकैरियोट में जो डीएनए होता है वो न्यूक्लियस के अंदर कवर्ड होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है option C, nucleoid and nucleus. So फिर से समझ लीजिए कि प्रोकैरियोट में डीएनए जो है वो साइटोप्लाज्म के अंदर होता है, यानी न्यूक्लियोटॉइड में। और अगर हम यूकैरियोट की बात करें तो यूकैरियोट में जो डीएनए है वो न्यूक्लियस के अंदर होता है। तो एक ही ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जिसमें यूकैरियोट न्यूक्लियस के साथ कंबाइंड हो, तो इसलिए हमारा करेक्ट आंसर ऑप्शन सी यहाँ पे बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, lysosomes are sacs of the cell filled with digestive enzyme, यानी डाइजेस्टिव एंजाइम के जो सेल फील्ड होता है उसमें लाइसोसोम की बात की जा रही है। अब ये जो डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं इसे किसके द्वारा सिंथेसाइज किया जाता है? गोल्जी बॉडी के द्वारा, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के द्वारा, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के द्वारा या खुद लाइसोसोम के द्वारा। देखिए ये सवाल यूँ तो होता सरल, बट चूंकि हमें ऑप्शन में स्मूथ और रफ दोनों तरह के एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दे दिए गए हैं, इसलिए ये क्वेश्चन थोड़ा टफ माना जाएगा। सो, यहाँ पे मैंने अलेवेंथ क्लास की बायोलॉजी का रेफरेंस लिया है। The endoplasmic reticulum often shows ribosome attach to their outer surface, यानी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को अक्सर देखा जा सकता है राइबोसोम के साथ अटैच्ड बाहरी सतह में। Endoplasmic reticulum bearing ribosomes on their surface is called rough endoplasmic reticulum, यानी वैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो राइबो, राइबोसोम को बियर करते हैं अपने सरफेस में, वो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं। और अगर राइबोसोम का एब्सेंस देखा गया तो वो स्मूथ दिखाई देते हैं और इसलिए वो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के रूप में अपीयर होते हैं। फिर से समझ लीजिए, जब राइबोसोम अपीयर होगा तो वो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होंगे, लेकिन जब राइबोसोम एब्सेंट होगा तो वो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम देखने को मिलेगा। अगर अभी मैं आपको फिगर भी दिखा देता हूँ, यहाँ पे देखिए स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इस साइड में आपको देखने को मिलेगा यहाँ पास। और अगर हम यहाँ पे देखें रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की, तो ये सतह जो है, ये सतह वो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होगी, क्योंकि यहाँ पे राइबोसोम देखने को मिलेगा। तो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम किस काम के साथ एसोसिएटेड होती है? प्रोटीन सिंथेसिस के साथ। ये याद रख लीजिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि rough endoplasmic reticulum protein synthesis और उसके सीक्रेशन के साथ ऑब्जर्व है, ऑब्जर्व होती है, देखी जाती है। और अगर स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बात करें तो यह लिपिड के सिंथेसिस के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। ठीक है, फिर से समझ लीजिए, आर ई आर जो है वो प्रोटीन सिंथेसिस के लिए और जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है एस ई आर वो लिपिड के सिंथेसिस से एसोसिएटेड है। सो हमने यहाँ पे देख लिया डिटेल में इसका करेक्ट आंसर क्या है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अगला क्वेश्चन देखिए, on way of incorporating desired character into crop varieties is hybridization, यानी जो डिजायर्ड कैरेक्टर अगर हमें क्रॉप में चाहिए तो एक तरीका होता है हाइब्रिडाइजेशन का। इसी प्रक्रिया में क्रॉसिंग की जाती है जेनेटिकली डिसिमिलर प्लांट के बीच, यानी वैसे प्लांट जो जेनेटिकली आपस में विभेद रखते हैं उनके बीच क्रॉसिंग करवाई जाती है। तो बोला जा रहा है कि कौन सी क्रॉपिंग, कौन सी क्रॉसिंग हाइब्रिडाइजेशन से संबंधित हाइब्रिडाइजेशन को रेफर नहीं करती है। ऑप्शन है हमारे पास inter varietal, inter specific, intergenic या इंट्राजेनिक। नाउ अगर दो ऑप्शन हम यहाँ पे देखें, इंटरजेनिक और इंट्राजेनिक, ये दो कंफ्यूजिंग हो, कंफ्यूजिंग ऑप्शन है यहाँ पे। तो अगेन यहाँ पे एम्बिगुअस जैसी कंडीशन बनती है इस तरह के क्वेश्चन में, क्योंकि अगर आप इसे गैसिंग से करेंगे तो फिर ये डिफिकल्ट हो जाएगा।
सो, ये टॉपिक एनसीईआरटीज़ के अंदर डायरेक्टली कवर्ड नहीं है। ये देखिए इंटरवेरिएटल क्या होता है, क्रॉसिंग करवाई जाती है जब सेम स्पीसीज़ के दो वेराइटीज़ की एक ही स्पीसीज़ के होने चाहिए तो वो इंटरवेरिएटल कहलाती है, एक ही स्पीसीज़ के दो वेराइटीज़ के बीच। जबकि हम बात करें अगर इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन की तो यहाँ पे क्रॉसिंग कराई जाती है एक ही जीनस के डिफरेंट स्पीसीज़ की, सेम जीनस के डिफरेंट स्पीसीज़ के बीच की जो क्रॉसिंग होती है वो इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन कहलाती है। और अगर इंटरजेनिक की बात करें तो इंटरजेनिक हाइब्रिडाइजेशन नहीं होती है, बल्कि इंटरजेनिक रीजन एक क्षेत्र होता है जो कि जब कोई दो जीन्स के बीच का जो स्ट्रेचेज होती है डीएनए में वो कहलाती है इंटरजेनिक रीजन। ठीक है, तो ये एसोसिएटेड नहीं है हाइब्रिडाइजेशन से, लेकिन इंट्राजेनिक हाइब्रिडाइजेशन होती है। इंट्राजेनिक हाइब्रिडाइजेशन में क्रॉसिंग करवाई जाती है आ, सेम जीनस के डिफरेंट स्पीसीज के बीच, राइट। तो फिर इसका करेक्ट आंसर अगर हम लोग एलिमिनेशन से देखें तो ऑप्शन सी है, क्योंकि बाकी तीनों जो है वो हाइब्रिडाइजेशन का पार्ट है, हाइब्रिडाइजेशन के टाइप है। अगला क्वेश्चन देखिए, बोला जा रहा है रिक्वायरमेंट के बेसिस पे प्लांट न्यूट्रिएंट को माइक्रो न्यूट्रिएंट और मैक्रो न्यूट्रिएंट के आधार पर क्लासीफाई किया है। आपको बताना है कि कौन सा मैक्रो न्यूट्रिएंट का एग्जाम्पल है। ऑप्शन है हमारे पास मैंगनीज, कॉपर, मैग्नीशियम और क्लोरीन। Now again मैंने अलेवेंथ क्लास की बायोलॉजी ली है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैक्रो न्यूट्रिएंट जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, मैक्रो न्यूट्रिएंट में वो चीज़ें शामिल होंगी जो कि एक्सेस अमाउंट यानी मैक्रो माइक्रो न्यूट्रिएंट के मुकाबले ज़्यादा अमाउंट में पाई जाती हैं। इसके अंदर carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, sulphur, potassium, calcium और मैग्नीशियम, ये चीज़ें शामिल हैं मैक्रो न्यूट्रिएंट्स के अंदर, यानी इन चीज़ों की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है as compare to micro nutrients. इसमें मैग्नीशियम भी शामिल है, आप देख सकते हैं। जबकि हम जब बात करते हैं माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की तो ये कम अमाउंट में होते हैं, जैसे इसमें इसके अंदर शामिल होता है iron, manganese, copper, molybdenum, zinc, boron, chlorine और निकल। सो चूंकि यहाँ पे हमें मैक्रो न्यूट्रिएंट का उदाहरण पूछा गया था तो फिर इसका करेक्ट आंसर होगा मैग्नीशियम। बाकी के जो तीनों हैं मैंगनीज, कॉपर और क्लोरीन, ये माइक्रो न्यूट्रिएंट हैं, कम मात्रा में इनकी ज़रूरत है। अगला सवाल देखिए, लीफ मार्जिन, ब्रायोफेलम के लीफ मार्जिन के अलोंग जो कलियां निकलती हैं, बर्ड्स प्रोड्यूस होते हैं, वो सॉइल में फॉल ऑन सॉइल यानी मिट्टी में गिर जाते हैं और ये नए न्यू प्लांट के रूप में जन्म लेते हैं। ये किस तरह का रिप्रोडक्शन का उदाहरण है? तो देखिए जब बर्ड्स बनते हैं पत्तों के अंदर, यानी छोटी छोटी कलियां बनती हैं और वो कलियां ज़मीन में गिरती हैं और वहाँ से फिर नए पौधे का तैयार होता है, नए पौधे तैयार होते हैं। तो ये जो है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का उदाहरण है और इस रिप्रोडक्शन का नाम है vegetative propagation. Again vegetative propagation जो है वो बेसिक एनसीईआरटीज़ के अंदर कवर्ड है। हालांकि इस टॉपिक को डायरेक्टली नहीं दिया गया, ब्रायोफेलम के बारे में बताया गया है कि इस तरह की प्रोसेस होती है, सो वहाँ से हम इसे देख सकते हैं। हालांकि मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसमें सारे टाइप के एक साथ सवाल करवाऊंगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? Option A vegetative propagation. Now अगला देखिए, बोला जा रहा है फ्लोएम टिश्यू किस प्रकार के ट्रांसपोर्ट के लिए रेस्पॉन्सिबल होती है। तो देखिए दो तरह के मेनली होती हैं, एक जाइलम और दूसरा फ्लोएम। तो जाइलम जो है वो जल ट्रांसफ़र करती है यानी वाटर, और फ्लोएम जो है वो बच गया क्योंकि वाटर और फूड ये दो चीज़ें मेनली होंगी। हालांकि ये शुगर प्रोडक्ट होते हैं बट फिर भी मैं इसे फूड में कंसिडर कर रहा हूँ, और ये वाटर। तो हमें क्या पूछा गया, फ्लोएम पूछा गया है, तो यहाँ पे फूड होगा करेक्ट आंसर। अगर यहाँ पे जाइलम पूछा जाता तो फिर क्या होता, वाटर।
सो, फिर से मैं आपको ये ट्रिक बता देता हूँ। जाइलम जो है वो वाटर से एसोसिएटेड है क्योंकि जाइलम में जल वर्ड छुपा हुआ है और जल का मतलब वाटर होता है। और जो बच गया फ्लोएम जो है वो फूड के ट्रांसफ़र से एसोसिएटेड है। फ्लोएम टिश्यू फूड का ट्रांसफ़र करती है जबकि जाइलम जो है वो, वो क्या क्या करती है? वाटर और मिनरल्स का ट्रांसफ़र करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोला जा रहा है कि किस एनिमल का फोर चेम्बर्ड हार्ट होता है, यानी चार कोष्ठक हृदय के बारे में आपको बताना है कि ऑप्शंस में से कौन किस जानवर का होता है। सो देखिए, फोर चेम्बर हार्ट जो है वो मेनली बर्ड्स और मैमल्स का होता है, जबकि जब हम बात करते हैं थ्री चेम्बर्ड हार्ट की तो थ्री चेम्बर्ड हार्ट एम्फीबिया और रेप्टाइलिया का होता है। अगर हम ऑप्शन में यहाँ पे बात करें फोर चैम्बर्ड हार्ट किसकी होता है तो फिर क्रोकोडाइल। करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी। ये क्वेश्चन बेसिक एनसीईआरटी से कवर्ड है, आपको पता भी होगा। ये बहुत बार एग्जाम्स के अंदर भी इस तरह के सवाल आते हैं जहाँ पे जानवर के बारे में पूछा जाता है कि वो कितने हार्ट, कितने चैम्बर वाले हार्ट से एसोसिएटेड है। सो यहाँ पे हमने साइंस के सारे सवाल कर लिए और बाकी जो मिसलेनियस टाइप के कुछ क्वेश्चन हैं वो हम लोग अलग से वीडियो में देखेंगे। अगर आप चाहते हैं कि बाकी के जो सब्जेक्ट्स बच गए हैं उन्हें भी मैं कवर करूँ तो आप कॉमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक में चाहते हैं इसकी सजेशन आप दे सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाकी के सब्जेक्ट के वीडियोज और अभी रिसेंटली जितने भी स्टेट पीएससी के एग्जाम हुए हैं वो सारे मैंने इस चैनल के माध्यम से कवर करवा दिए हैं। Thank you so much.